तो hi guys, welcome to new channel. तो फ्रेंड्स, आप में से काफ़ी लोगों को ना redmi note 10 series में screen flickering का इशू आ रहा है। मेरे को भी ये इशू फेस करने को मिला और इसके रिलेटेड मैंने एक वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड की थी। काफ़ी लोगों के उस वीडियो में जो है हेल्प मिला, काफ़ी लोग जो है पूछ रहे थे, उसमें कमेंट्स भी आए थे कि हमें करना क्या चाहिए अगर हमें इशू आ रहा है। तो मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आपके फ़ोन में ये इशू आ रहा है Redmi Note 10, Note 10 Pro, Note 10 Pro Max में, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा और मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा कि आपको क्या करना है अगर आपके फ़ोन में इशू आ रहा है तो। और साथ ही साथ ये बताऊंगा कि कौन से हर्ट्ज़ पे, मतलब कि 120 हर्ट्ज़ पे कि 60 हर्ट्ज़ पे ये इशू फेस करने को मिल रहा है। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो कैसे यहाँ पे सबसे पहले मैं बता दूं कि redmi note 10 और note 10 pro specially इन डिवाइसेस में काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिल रहा है screen flickering का। साथ ही साथ जो है note 10 pro max में कुछ गिने चुने डिवाइसेस है जिनमें कि ये इशू फेस करने को मिल रहा है। जैसे कि मेरा redmi note 10 pro max है तो इसमें ये इशू है। और साथ ही साथ यहाँ पे मेरे को एक और इशू देखने को मिल रहा है जो कि है गूगल क्रोम में। गूगल क्रोम में ये काफ़ी ज़्यादा फ्लिकर करता है और नॉर्मल टाइम में अगर हम फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं तो बीच बीच में कभी कभार स्क्रीन जो है फ्लिकर हो जाती है। अदरवाइज़ यहाँ पे जो है जब आप लो ब्राइटनेस पे रखते हैं फ़ोन को तब screen flickering होती है, लेकिन जो अगर आप फ़ोन को नॉर्मल जो है ब्राइटनेस पर रखते हैं तो आपको इतना कोई इशू मिलेगा नहीं। और बात करते हैं redmi note 10 की। redmi note 10 में आपको screen flickering का इशू लगभग 60% डिवाइसेस में मिल रहा है। जो आपके redmi note 10 pro है उसमें ऑल्टरनेट डिवाइस में देखने को मिल रहा है और redmi note 10 pro max में कुछ गिने चुने डिवाइसेस हैं जिनमें कि देखने को मिल रहा है और मेरे वाले में भी है ये इशू। अब बात करते हैं कि 120 हर्ट्ज़ पे ये इशू है कि 60 हर्ट्ज़ पे। यहाँ पे आपको ऑटो सेलेक्ट का ऑप्शन कहीं पे भी देखने को नहीं मिलता रिफ्रेश रेट में। अगर हम जाते हैं डिस्प्ले और होम स्क्रीन रिफ्रेश रेट पे तो यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज़ और 60 हर्ट्ज़ का ऑप्शन मिलता है। तो दोनों में ही ये इशू देखने को मिला है मेरे को, 60 हर्ट्ज़ पे भी और 120 हर्ट्ज़ पे भी। तो दोनों ही रिफ्रेश रेट में ऑप्शन आपको जब भी सिलेक्ट रहता है तो आपको screen flickering का इशू मिलेगा। और अब बात करते हैं आपको क्या करना है अगर आपके फ़ोन में स्क्रीन यहाँ पे flickering का इशू आ रहा है तो आपको क्या करना है। दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन है अगर आपने फ़ोन को ऑनलाइन ख़रीदा है और दूसरा ऑप्शन है अगर आपने ऑफलाइन ख़रीदा है। मैंने ये फ़ोन ऑफलाइन से ख़रीदा था। सेकंड, अगर आपने ऑनलाइन ख़रीदा है तो आपको क्या करना है। अगर आपने ऑनलाइन ख़रीदा है और तब भी आपको इशू आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं कि आप जो है प्रोडक्ट को रिटर्न करवा सकते हैं और करवा के आप Exchange कर सकते हैं दूसरे प्रोडक्ट से या फिर इसी सेम मॉडल से आप जो है इसको रिटर्न करवा दीजिए। तो आपका जो फ़ोन है वो आप उसके बाद भी अगर आपको इशू आए तो आप सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन है अगर आपने ऑफलाइन ख़रीदा है, आपने ऑनलाइन नहीं परचेज़ किया तो आपको क्या करना है। आपको क्या करना है, सिंपली आपको जाना है अपने रियर मतलब नियर बाय जो भी रियर एम आई स्टोर है उसमें जाके आपको बताना है आपको ये इशू फेस करने को मिल रहा है, तो वो आपको ये फ़ोन जो है डीओ बना के दे देंगे और आपको चेंज करके मिल जाएगा।
अब बात आती है अगर आपको फ़ोन चेंज नहीं करवाना है और आप वेट कर सकते हैं तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। लगभग नेक्स्ट Update जो भी आएगा, अभी जो लेटेस्ट Update जो आया था 12.0.8.0 जो आया था ये वाला, इसके बाद जो है अब नया Update आने वाला है जिसमें कि ये इशू फिक्स किया जाएगा screen flickering का। तो ये जो इशू है ये है सॉफ्टवेयर बेस्ड, तो सॉफ्टवेयर के थ्रू ये जो है ठीक हो सकता है। तो Xiaomi ने ये क्लेम किया है कि 0.01% डिवाइसेस में ये इशू देखने को मिला है जो कि सॉफ्टवेयर से ठीक हो जाएगा। तो देखते हैं नेक्स्ट Update जो भी आता है मैं आपको Update कर दूंगा जब भी Update देखने को मिलेगा redmi note 10 series में, तो उसके लिए आप स्टे ट्यून कर सकते हैं। बाकी अभी के लिए कोई भी Update यहाँ पर रिसीव नहीं हुआ है और ये इशू अभी भी फेस करने को मिल रही है काफ़ी यूज़र्स को redmi note 10 series के। तो अगर आपको ये इशू है आप कमेंट्स में ज़रूर बताना, और अगर आपने डिवाइस चेंज करवा लिया और आपको अभी भी इशू आ रहा है तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताना ये इशू। और अगर आपके फ़ोन में अब Update आने आया है या फिर जब भी आ जाए, मतलब जब आप वीडियो देख रहे हैं, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर से कर दीजिएगा। तो ये वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।